दोस्तों आज हम लोग डिस्कशन करेंगे एक ऐसी स्टॉक की जो कि अभी के लिए काफी इमर्जिंग स्टॉक है और आगे के टाइम पे उसको फ्यूचर ओरिएंटेड स्टॉक के हिसाब से भी लिया जा सकता है, तो जिसका नाम है kalpataru power transmission limited. तो यहाँ पे अब अगर आप लोग बात करोगे कि अभी का सिचुएशन में इसका काफी ज्यादा उछाल आया हुआ है, काफी ज्यादा इसका बिजनेस मॉडल भी सही है। बिजनेस मॉडल क्या है उसके ऊपर बात करूंगा, डिटेल में बात करूंगा उसका एनुअल रिपोर्ट जाके। और यहाँ पे हम लोग फंडामेंटल भी चेक करने के बाद हम लोग फाइनेंशियल भी चेक करना एक बार बनता है कि कंपनी कैसे परफॉर्म कर रही है, तो उस परफॉर्मेंस के हिसाब से हम लोग को किस हिसाब से फ्यूचर ओरिएंटेड, फ्यूचर प्रोस्पेक्टिव में हम लोग को किस हिसाब से एक्सपेक्टेशन रखनी चाहिए। और आगे हम लोग छह जो टेक्निकल सेटअप है उसमें भी हम लोग डिस्कस करेंगे इसका प्रॉपर प्राइस रेंज और शॉर्ट टर्म में क्या टारगेट होने वाला, किस, किस तरफ का आपका ट्रेंड होने वाला है, और आगे के टाइम पे हम लोग को फ्यूचर ओरिएंटेड अगर स्टॉक देखना है तो हम लोग को प्रॉपर प्राइस रेंज में भी एंट्री करना ज्यादा जरूरी है। तो वो प्राइस रेंज क्या है उसके ऊपर भी मैं डिटेल में बात करूंगा, तो आखिर तक वीडियो के साथ मेरे साथ बने रहिएगा सो that आपको प्रॉपर इंफॉर्मेशन कंप्लीटली मिल सके। नमस्कार दोस्तों, Market Delight में आपका स्वागत है। मैं आपके साथ बात करने वाला हूं आज kalpataru power transmission limited के बारे में। तो जैसे कि आज फॉर the practice हम लोग चलते हैं, इसका जो एनुअल रिपोर्ट है उसमें से काफी ज्यादा हम लोग को मदद मिलता है, काफी कुछ नॉलेज हम लोग गेन कर पाते हैं, राइट। तो यहाँ पे पांच सेक्टर जो है, पांच एरिया है, पांच वर्टिकल जो बोलते हैं, तो पांच वर्टिकल्स के वर्टिकल से इसका रेवेन्यू जनरेट होता है। तो सबसे पहले पावर ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन के ऊपर है, और यहाँ पे ये खाली इंडिया में ये खाली प्रेजेंट नहीं है, ऑलरेडी एशिया, लैटिन अमेरिका और अफ्रीका में अच्छा खासा इसका प्रेजेंस बढ़ रहा है। तो यहाँ पे ऑलरेडी जिस हिसाब से सबस्टेशन ये सेटअप कर रहा है, जिस हिसाब से इसका ऑर्डर बुक दिखा रहा है, तो आप लोग को काफी ज्यादा उछाल देखने के लिए मिल सकता है फॉर the long term. जैसे कि यहाँ पे कुछ आंकड़े बताया हुआ है, ऑलरेडी ऑनगोइंग प्रोजेक्ट अभी मतलब पैंतीस कंट्री के साथ इसका टाइप ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, इसका प्रोजेक्ट ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, जो कि अभी के लिए कंटिन्यू है, राइट। और सेकंड वाला जो चीज है वहां पे गैस एंड इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर भी ये भी काम करता है। तो गैस पाइपलाइन में इसका जो इसका सेटअप है उसके ऊपर ये अच्छा खासा इसका पकड़ है, मार्केट लीडर है अगर आप लोग बोल सकते हो। तो यहाँ पे अगर आंकड़े देखा जाए तो ग्यारह सौ पचास किलोमीटर्स का यहाँ पे गैस पाइपलाइन ऑलरेडी कमीशन हो चुका है ओनली एंड ओनली टू थाउजेंड नाइनटीन एंड ट्वेंटी में। बाकी लंबा तो आप लोग छोड़ ही दीजिए। और यहाँ पे अगर बात किया जाए थर्ड वाला जो रेवेन्यू जहां से जनरेट होता है, रेवेन्यू जनरेटिंग वर्टिकल, जो कि है रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर, राइट। और यहाँ पे बाईस सौ ट्रैक किलोमीटर्स में यहाँ पे रेलवे इलेक्ट्रिफिकेशन हो चुका है अप टू थर्टी फर्स्ट मार्च two thousand twenty. तो जो कि अभी के सिचुएशन में एक काफी लंबा तक तो टिकेगा, जितना भी ट्रेन आ जाए बिना इलेक्ट्रिक के तो चलना वाला है नहीं। और ऑलरेडी इसका मार्केट सेटअप, ऑलरेडी इसका ब्रांड वैल्यू इसी सेगमेंट में क्रिएट हो चुका है। तो उसी रिलेटेड भी अगर आप लोग बात करोगे तो यहाँ पे भी एक फ्यूचर ओरिएंटेड स्टॉक ये नजर आ रहा है। उसके बाद सिविल इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया या एग्रीकल्चर लॉजिस्टिक के ऊपर बात हो गया, तो इस दोनों में भी इसका पकड़ है और अच्छा खासा रेवेन्यू यहाँ से भी विड्रॉ कर रहा है, राइट। और यहाँ पे अगर हम लोग बात करेंगे इसका फंडामेंटल के ऊपर तो आप लोग को देखेगा कि चार हजार सात सौ सैंतीस करोड़ का यहाँ पे कंपनी है, राइट। और यहाँ पे आरओसी आप लोग को दिखेगा 20.1% के हिसाब से, जो कि काफी इंप्रेसिव आरओसी है। और यहाँ पे डेट के ऊपर बात किया जाए, थोड़ा सा ज्यादा डेट है, 2732 करोड़ का डेट है। जैसे कि आप लोग को पता है ये कैपिटल इंसेंटिव सेक्टर है, राइट। और यहाँ पे अगर बात किया जाए कि इसका जो एक्सपांशन जिस हिसाब से हुआ है, तो आप लोग को यहाँ पे अगर दिखेगा कि जिस हिसाब से जैसे कि 7 कंट्री अमेरिका में हो गया, अफ्रीका में 21 कंट्री, यूरोप में 4 कंट्री और एशिया पैसिफिक में टोटल 16 कंट्री में यहाँ पे एग्जिस्ट किया हुआ है। और मिडिल ईस्ट के बात करें तो 7 कंट्री में यहाँ पे एग्जिस्ट किया हुआ है। तो टोटल इतना ज़्यादा कंट्री को अगर ओवरकम करना है, वहाँ पे अपना काया विस्तार करना है, तो आप लोग को इन्वेस्टमेंट का तो काफ़ी ज़रूरत पड़ेगा। उस इन्वेस्टमेंट के लिए आप लोग को लोन लेना तो बिल्कुल ज़रूरत पड़ेगा। तो उस लोन के हिसाब से आप लोग को ज़्यादा, आप लोग को पैनिक होने का कोई ज़रूरत नहीं है। मानता हूँ आप थोड़ा सा ज़्यादा है, लेकिन फिर भी अगर आप लोग ध्यान से देखोगे, हम लोग का जो थ्रेशोल्ड होता है 1, जो कि डेट टू इक्विटी रेशियो होता है 1, उससे काफ़ी कम है, लगभग 20% के आसपास का कम है। और यहाँ पे उस हिसाब से अगर देखा जाए तो इसका प्रॉफिट मार्जिन थोड़ा बहुत ठीक ठाक है। अगर प्रॉफिट लॉस में अगर आप लोग जाके देखोगे तो यहाँ पे अगर देखा जाए तो कंसिस्टेंट तो नहीं है प्रॉफिट बिल्कुल भी। वहाँ पे मार्च 2020 में थोड़ा सा आंकड़ा थोड़ा सा गिरा हुआ था और यहाँ पे लगभग वो पे मेंटेन करने के लिए कोशिश कर रहा है और कंपनी प्रॉफिट जनरेट कर रही है और उसके साथ साथ कैश फ्लो भी जनरेट कर रही है, जो कि लास्ट 3 साल में 1982 करोड़ का कैश फ्लो जनरेट किया हुआ था ऑन एन एवरेज। लास्ट 5 साल में बत्तीस सौ छियासठ करोड़ के यहाँ पे कैश जनरेट किया हुआ था। तो कैश फ्लो सेगमेंट में देख लो या प्रॉफिट सेगमेंट में देख लो, थोड़ा सा तो रिस्क हम लोग को भी उठाना पड़ेगा, लेकिन हम लोग को जिस हिसाब से रिस्क उठाना है, हर एक चीज जो पैसा है एक जगह पर डालना, never put all the eggs in the single basket, जो कि आप लोग ऑलरेडी सुने होंगे, तो थोड़ा सा ध्यान में रख के इसमें इन्वेस्टमेंट करना है। प्राइस रेंज क्या है मैं आप लोग के साथ डिस्कस करूंगा, आप लोग बने रहिए। और यहाँ पे प्रोमोटर होल्डिंग जो दिखेगा 56.5% और यहाँ पे जो प्लेस परसेंटेज दिख जाएगा 57.5%, जो कि एक one and only negative news है, राइट। तो यहाँ पे जो प्लेस परसेंटेज को यहाँ पे रख के इस कंपनी ने अपना जो फंडिंग रेज किया हुआ है, तो थोड़ा सा इसको अगर ध्यान में देखे उसको प्लेस को आप लोग को रिड्यूस कर सके कंपनी, तो आप हम लोग के लिए काफ़ी अच्छा होगा, इन्वेस्टर्स के लिए काफ़ी अच्छा एक बात हो सकती है, राइट। तो एक ही चीज़ मेरे को नेगेटिव मिला। और अगर यहाँ पे इन्वेस्टर्स के ऊपर आप, आप लोग जाके शेयर होल्डिंग पैटर्न चेक करोगे, यहाँ पे जो एफ आई का जो होल्डिंग्स है वो 5.32 में यहाँ पे 6.46 तक आ चुका है। और डी I का होल्डिंग के ऊपर बात किया जाए 19.56 से 26.37 में आ चुका है। तो एफ I A D I A जो बात करते हैं उनका जो स्टेक होल्डिंग है बढ़ाए हुए हैं।
लेकिन प्रोमोटर होल्डिंग के ऊपर बात किया जाए तो 59.32 से सीधा 55.29 तक आ चुका है, जो कि 4% के हिसाब से यहाँ पे घटा हुआ है। गवर्नमेंट अपना स्टेक होल्डिंग पूरा सोल्ड कर चुका है और पब्लिक के पास भी काफी कम स्टेक होल्डिंग है। तो ओवरऑल कुल मिला के बात किया जाए, अगर एफ I D I के साथ आप लोग आप लोग जाते हो तो यहाँ पे एक बुलिश सेगमेंट तो जरूर देखने के लिए मिल सकता है। और यहाँ के जो डेट है क्लियर करने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, because emerging sector में थोड़ा सा डेट तो बनता है। उस डेट को अगर वो अच्छे से मैनेज कर पाए तो आप लोग का जो, जो प्लेस परसेंटेज हो गया या डेट हो गया उसको भी क्लियर आउट वो कर सकता है, राइट। तो ये था हम लोग का fundamental analysis of Kalpataru power, right. और यहाँ पे अगर मैं बात करूंगा इसका जो फाइव एट थर्टीन के चार्ट के हिसाब से, अभी के लिए थोड़ा सा शुरू हुआ है, अभी यहाँ पे इंटेंसिटी भी थोड़ा सा पकड़ा हुआ है, तो उस हिसाब से बात किया जाए तो एक बार उछाल आप लोग देख सकते हैं ऊपर की तरफ। फॉर the short term यहाँ पे आप लोग को एक उछाल देखने के लिए मिलेगा। अगर मिड टर्म के ऊपर बात किया जाए तो सेम सिचुएशन यहाँ पे भी है, लंबा लंबा तो नहीं, छोटा सा कंसोलिडेशन के बाद यहाँ पे जो मूवमेंट आया हुआ है वो ऊपर की तरफ ही नजर कर रहा है। उसी के आसपास का अगर आप लोग का इन्वेस्टमेंट है then already आप लोग ऑलरेडी प्रॉफिट में ही आप लोग चल ही रहे होंगे, राइट। और वन मंथ के हिसाब से बात किया जाए, अभी क्रॉसओवर करने के लिए कोशिश कर रहा है। अगर वन डे में क्रॉसओवर करके ऊपर जा रहा है, वन वीक में भी सेम सिचुएशन है, तो वन मंथ में भी इसका रिफ्लेक्शन जरूर आएगा और यहाँ पे आप लोग को kalpataru power transmission limited में एक अच्छा खासा उछाल देखने के लिए मिल सकता है, राइट। और मल्टीबैगर के ऊपर बात किया जाए तो एक 45 डिग्री स्लोप में एक अच्छा खासा छोटा सा, छोटा तो नहीं, थोड़ा सा मतलब रफ रिवर्स ट्रायंगल बना हुआ है, थोड़ा शार्पनेस नहीं है, फिर भी अगर इसको ओवरकम करता है, इसको क्रॉसओवर करता है तो आप लोगों के एक लंबा टाइम के लिए एक मल्टीबैगर रिटर्न देने के लिए ये तैयारी में चल रहा है। तो अगर इसको मल्टीबैगर रिटर्न के हिसाब से अगर आप लोग देखोगे तो लगभग यहाँ से लगभग आप लोग मल्टीपल बाय टू एंड 2.5 आपको इसको मल्टीप्लाई कर लो, जितना आपका रेट आएगा फ्रॉम the crossover. यहाँ पे अगर क्रॉसओवर के बाद 327 के आसपास का यहाँ पे अगर तो आप लोग का क्रॉसओवर मिल जाता है ब्लू लाइन का, तो यहाँ पे आप लोग को 2 से 2.5 गुना तक रिटर्न आ सकता है for the long term, correct. और यहाँ पे अगर आप लोग प्राइस, आप लोग टाइम के रेंज के ऊपर बात करोगे तो, तो आप लोग को 3 से 3.5 साल यहाँ पे लग सकता है। और यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट बात जो कि हम लोग को काफ़ी मदद करता है और हम लोग का सबसे यूएसपी होता है और का, काफ़ी रिलायबल पार्टनर होता है, that is candlestick pattern. तो कैंडलस्टिक पैटर्न में आप लोग देखोगे फर्दर, मतलब ज़्यादा पीछे नहीं, नवंबर में यहाँ पे बहुत बड़ा गैप अप बनाया हुआ है। तो उस गैप अप को अगर ध्यान में अगर रखोगे तो यहाँ पे एक बार, एक बार आप लोग को गिरावट को नज़र देख देना पड़ेगा। थोड़ा सा करेक्शन होता है, आप लोग को यहाँ पे उठा सकते हो, but not for the short term. Short term में थोड़ा सा इसका उछाल दिखा सकता है, लेकिन यहाँ पे जितना ग्रीन कलर बना हुआ है उसके साथ वॉल्यूम थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे घटते जा रहा है। अगर अभी का अगर इसमें kalpataru power में अगर आप लोग को इन्वेस्टमेंट करना है, उसका स्ट्रैटेजी क्या होना चाहिए कि स्विंग ट्रेड करना है, लॉन्ग टर्म के लिए अभी के लिए इन्वेस्टमेंट नहीं करना है, थोड़ा सा करेक्शन होने दीजिए। और करेक्शन अप टू लगभग आप लोग बोल सकते हो कि फिफ्टी टू सिक्सटी रुपीज़ यहाँ पे नीचे आ जाए, फिर वहाँ पे क्या सिचुएशन है उसी सिचुएशन पे देख के अगर आप लोग एंट्री करते हो तो आप लोग को सही वैल्यूएशन पे kalpataru power transmission limited का स्टॉक मिल जाएगा, राइट। तो ये वाला थोड़ा ध्यान से रखना, थोड़ा सा फिफ्टी टू सिक्सटी रुपीज़ यहाँ पे गिर जाए तो आप लोग को एक अच्छा वैल्यूएशन मिल सकता है। मैं जो चेक किया था आप लोग का डाइवर्जेंस, उसमें डाइवर्जेंस अच्छा खासा नहीं बना हुआ था, तो उसका चार्ट मैं सामने नहीं लाया हुआ because वहां से हम लोग तो कोई स्ट्रैटेजी नहीं निकाल सकते, करेक्ट। और यहाँ पे अगर बात किया जाए कोरिलेशन कोफिशिएंट की, तो कोरिलेशन कोफिशिएंट के हिसाब से निकल के आता है पॉइंट एट फोर। तो पॉइंट एट फोर का कोरिलेशन कोफिशिएंट मतलब हुआ कि निफ्टी जिस तरह मूवमेंट करेगा मैक्सिमम टू मैक्सिमम चांसेस से इसको भी खींच के ऊपर ले सकता है या नीचे ले सकता है, राइट। तो निफ्टी जब भी इसका kalpataru power के ऊपर आप लोग, अ, इन्वेस्टमेंट डिसीजन लेते हो तो एक बार निफ्टी को भी ध्यान में रख के लेना है, तो क्योंकि निफ्टी के साथ इसका थोड़ा सा संबंध अच्छा खासा है, तो आप लोग को ऐसा ना हो कि निफ्टी एक तरफ, अ, मूवमेंट कर रहा है लेकिन आपका जो ट्रेड है वो उसका ऑपोजिट, ऑपोजिट में है, सो उसको उ-, वाला गलती मत करना, काफ़ी लोगों का उसमें नुकसान भी होता है, तो थोड़ा सा ध्यान में रख के उसके ऊपर ट्रेड करना ज़्यादा सही रहेगा, राइट। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ इसका जो हम लोग को कंक्लूजन पे लाने के लिए काफ़ी हेल्प करता है, that is Heikin Ashi stochastic RSI का जो स्टॉक, अ, चार्ट है, तो वहाँ पे अभी के लिए ओवरबॉट जोन में बिल्कुल आने के लिए कोशिश करा, लेकिन स्टिल अभी तक कोई भी सेलिंग सिग्नल नहीं आया हुआ है। अगर भी सेलिंग सिग्नल आ जाता है तो जैसे आपको बताया कि फिफ्टी टू सिक्सटी रुपीज़ यहाँ पे करेक्शन हो सकता है, तो उस करेक्शन को ध्यान में रख के आप लोग को वहाँ पे इन्वेस्टमेंट करने के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा खासा अपॉर्चुनिटी मिल सकता है, तो उसको थोड़ा ध्यान में रख के आप लोग को काम करना है फॉर the short term. और यहाँ पे अगर मिड टर्म के ऊपर बात किया जाए तो ऑलरेडी रेंज के अंदर है, लेकिन कोई भी प्रॉपर बाय जो सेलिंग सिग्नल यहाँ पे अगर देख, देख जो अगर आप लोग देखोगे तो यहाँ पे ऑलरेडी सेलिंग सिग्नल दे चुका है और सेलिंग सिग्नल के बाद यहाँ पे रेंज के अंदर भी एंट्री कर लिया है। थोड़ा सा जैसे कि आप लोगों को बताया, जब भी वन डे चार्ट में थोड़ा सा कंफर्मेशन आ जाएगा तो वन वीक चार्ट में भी आप लोग को कोई दिक्कत नहीं होगा, तो आप लोग ऑलरेडी सेफ हो फॉर the, uh, long term के बेसिस में अगर बात किया जाए। और यहाँ पे जिस हिसाब से वन वीक का वन सॉरी वन मंथ का जो चार्ट दिखा रहा है तो वहाँ पे आप लोग को एक रेंज, रेंज के अंदर ही दिखेगा, तो यहाँ से आप लोग को कंप्लीटली एक, अ, प्रॉपर कंक्लूजन नहीं निकल सकता है, राइट। तो ये था फंडामेंटल और technical analysis of Kalpataru power transmission limited. तो यहाँ पे आप लोग को कैसा लगा मेरे को एक बार कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। कोई भी डाउट हो वो भी पूछ सकते हो, मैं आपको हर एक डाउट हर एक कमेंट को मैं रिप्लाई देने के लिए जरूर कोशिश करता हूँ, हालांकि मैं दे भी देता हूँ। और आप लोग का हर जो, अ, सिचुएशन है उसको उसके साथ ही मैं खड़ा हुआ हूँ, चाहे मार्केट कोई का जो भी सिचुएशन हो, आप लोग को गाइड करने से, अ, मेरे को अच्छा लगता है और आपको गाइड करना ही मेरा, that is my job only, right. तो मैं, आप मेरे साथ बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और, अ, इसका जो वीडियो है आपको लाइक कर दीजिए और दोस्त लोग के साथ शेयर कर दीजिए ताकि सबको एक बार पता चल जाए कि किस हिसाब से यहाँ पे एनालिसिस होता है और अगर उन लोग को अच्छा लगता है वो लोग भी हम लोग के साथ जुड़ सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, और आपका अपना, अपना फैमिली का और अपना पोर्टफोलियो का ख्याल रखते रहिए और अगले वीडियो के लिए मेरे को इजाजत दीजिए। Thank you, thank you so much.